जय हिंद, welcome to A4 Coaching. इस वीडियो के अंतर्गत समझेंगे ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो। देखिए, सबसे ज्यादा स्टूडेंट्स को प्रॉब्लम आती है, जैसे कि sine 180 minus theta is equal to plus का साइन थीटा, या sine 180 plus theta is equal to minus का साइन थीटा, या sine 90 minus theta is equal to cos theta, या tan 90 minus theta is equal to cot theta, या sec 180 minus theta is equal to minus का सेक थीटा। तो ये किस तरीके से आता है, ये प्लस माइनस के चिन्ह कैसे आते हैं, तो स्टूडेंट नहीं समझ पाता। तो देखिए, मैं आपको इस वीडियो के अंतर्गत एक चक्रव्यूह के माध्यम से ये बताऊंगा कि ये फंक्शन कैसे कैसे आते हैं। तो देखिए, उससे पहले थोड़ा सा बेसिक समझ लीजिए। त्रिकोणमितीय अनुपातों के नाम, नेम ऑफ ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो। देखिए, जैसे कि एक फैमिली में 6 मेंबर्स हैं, जैसे कि राम सबसे बड़ा है, श्याम उससे छोटा है, रवि, इस तरीके से 6 मेंबर्स हैं। तो इसी तरीके से यहाँ पर एडजस्ट किया गया है त्रिकोणमितीय अनुपात, यानी त्रिकोणमितीय अनुपात के अंतर्गत 6, एक फैमिली है, एक फैमिली के अंदर 6 मेंबर्स हैं। तो देखिए, पहले मेंबर्स का नाम है साइन, दूसरे का कोसाइन, तीसरे का टेंजेंट और चौथे का कोटेंजेंट और पांचवें का सीकेंट और छठे का है कोसीकेंट। अब देखिए, अगर आप इनका नाम देखेंगे तो ये इंग्लिश में नाम है, अगर मान लीजिए आप हिंदी में देखना चाहते हैं तो देखिए हिंदी में नाम है साइन का, हिंदी में नाम है जया, और कोसाइन का है कोजया, और टेंजेंट का है स्पर्श जया, और कोटेंजेंट का है व्यू स्पर्श जया, और सीकेंट का है व्यू कोज्या, और कोसीकेंट का है व्यू जया। अब देखिए, यहाँ पर थोड़ा सा एक दूसरे से कंबाइन करके देखिए, जैसे कि यहाँ पर जया है तो देखिए यहाँ पर व्यू जया है, इसका मतलब है इनके बीच में कुछ ना कुछ तो यहाँ पर रिलेशन है। और इसी प्रकार देखिए यहाँ पर कोसाइन है तो कोसाइन का क्या कोज्या, तो देखिए यहाँ पर क्या है व्यू कोज्या, तो इन दोनों के बीच में कुछ ना कुछ रिलेशन है। देखिए टेंजेंट है, टेंजेंट का स्पर्श जया, और यहाँ पर देखिए कोटेंजेंट का क्या व्यू स्पर्श जया, तो ये कुछ ना कुछ इनके बीच में एक रिलेशन है। तो इस रिलेशन को समझते हैं। देखिए, आपने ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो फैमिली के 6 मेंबर्स आपने पढ़े थे, जैसे कि साइन है, कोसाइन है, टेंजेंट, कोटेंजेंट और सीकेंट और कोसीकेंट। तो इस तरीके से 6 मेंबर्स पढ़े थे। तो देखिए यहाँ पर जैसे साइन है तो यहाँ पर देखिए मैंने लिखा है साइन थीटा, तो यहाँ पर एंगल कितना है इसका थीटा है। इसी प्रकार कोसाइन होता था तो यहाँ पर कोसाइन की जगह मैंने कोस कर लिया है। अब देखिए, किसी का नाम वेणुगोपाल राव है, अगर आप उसे राव राव बोलेंगे या गोपाल बोलेंगे तो शॉर्टकट में आप किस नाम से पुकारेंगे। तो इसी प्रकार देखिए ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो है तो इनके नाम से पुकारा गया है शॉर्ट फॉर्म में। जैसे कि यहाँ पर साइन था तो यहाँ पर साइन थीटा कर दिया, कॉस साइन था तो यहाँ पर कोस थीटा, टेंजेंट था तो यहाँ पर टेन थीटा, को टेंजेंट था तो यहाँ पर क्या हो गया कोट थीटा, सीकेंट था तो यहाँ पर सेक थीटा और कोसीकेंट था तो यहाँ पर हो गया कोसेक थीटा।
अब देखिए इसे समझिए, इससे पहले आप देखिए यहाँ पर लाल बटे कक्का। अब देखिए जनरली तरीके से सब लाल बटे कक्का यूज करते हैं। तो देखिए सबसे पहले आप देखिए यहाँ पर लाल बटे कक्का। अब देखिए सबसे पहला जो नाम होता है वो साइन का होता है, दूसरा नाम जो होता है ऊपर से यानी कोस का, और तीसरे नंबर पर टेन का। अगर देखिए आप इसे उल्टा पढ़ेंगे तो कोट, और देखिए यहाँ से इधर के ऊपर की ओर पढ़ेंगे तो ये सेक थीटा, और इसी प्रकार यहाँ पर कोसेक थीटा। अब देखिए यहाँ पर भी एक सिस्टम से यानी सीक्वेंस से नाम रखे गए हैं, जैसे कि किसी फैमिली के अंदर यानी कि सबसे बड़ा राम है उससे छोटा श्याम है, तो इसी प्रकार सबसे बड़ा साइन है, फिर कोस थीटा, फिर टेन थीटा, इसी प्रकार कोसेक थीटा, इस तरीके से अरेंज किया गया है। अब देखिए सबसे पहले जैसे कि साइन थीटा है तो यहाँ लाल बटे यानी कि कंप्लीट क्या है, लाल बटे कक्का। तो पहला अक्षर क्या है देखिए यहाँ पर लाल यानी कि एल है, तो एल एल और नीचे बटे में क्या है के। तो साइन का जो लिखा जाएगा देखिए इस तरीके से लिखा जाएगा, जैसे कि साइन थीटा है तो ये लाल बटे कक्का के यूज करके आप यहाँ लिखेंगे एल बटे के, यानी कि एल से हो जाएगा लंब और के से हो जाएगा कर्ण। जैसे कोस थीटा है तो कोस थीटा का क्या आ रहा है ए बटे के, तो देखिए यहाँ पर ए बटे के लिखेंगे तो ए से क्या हो जाएगा आधार और के से क्या हो जाएगा कर्ण। इसी प्रकार टेन है तो देखिए टेन किस तरीके से लिखा जाएगा, यानी कि एल बटे ए, तो एल बटे ए, तो एल से क्या होगा लंब और ए से क्या हो जाएगा आधार। इसी प्रकार देखिए आपने वहां देखा था जैसे कि साइन का नाम है जया, और सबसे लास्ट में देखा था आपने कोसीकेंट का नाम क्या था, व्यू जया। अब देखिए मैंने आपको बताया था कि उन दोनों में कुछ ना कुछ रिलेशन है, तो देखिए यहाँ पर यही रिलेशन है कि जैसे कि यहाँ पर साइन थीटा है तो साइन थीटा लंब बटे कर्ण, तो जब इसमें व्यू लगा देंगे तो कोसेक थीटा का हो जाएगा कर्ण बटे लंब, यानी कि कर्ण ऊपर पहुंच जाएगा, लंब क्या आ जाएगा बटे में आ जाएगा। जैसे कि देखिए यहाँ पर कोस थीटा है आधार बटे कर्ण, तो देखिए सीकेंट में लिख रहा था व्यू को जया, तो देखिए यहाँ पर इसे आप इसका व्युत्क्रम करेंगे तो कर्ण बटे क्या हो जाएगा यहाँ पर आधार हो जाएगा। और टेन का क्या था यानी कि इस स्पर्श जया और को टेंजेंट का था व्यू स्पर्श जया, तो देखिए यहाँ पर लंब बटे आधार, तो इसका जब आप व्युत्क्रम करेंगे तो आधार बटे लंब। अब देखिए यहाँ से एक चीज सीखे, यानी कि साइन का जो व्युत्क्रम है कोसेक थीटा होता है, यानी कि sine theta is equal to 1 upon cosec theta और tan theta is equal to 1 upon cot theta और sec theta is equal to 1 upon cosec theta, oh sorry sec theta is equal to 1 upon cos theta. तो यहाँ से एक रिलेशन ये भी निकला है। अब देखिए यहाँ पर आपको ये कैसे याद करना है, तो देखिए पहला क्या है साइन का यानी कि लंब बटे कर्ण, और दूसरा कोस का आधार बटे कर्ण, और टेन का क्या हो जाएगा लंब बटे आधार। अगर जैसे इसके अपोजिट जाएंगे यानी कि रेसिप्रोकल करेंगे तो कोट थीटा का हो जाएगा आधार बटे लंब, और सेक थीटा का हो जाएगा कर्ण बटे आधार, और कोसेक थीटा का हो जाएगा कर्ण बटे लंब। अब देखिए इसे याद करने का तरीका यहाँ पर शॉर्ट फॉर्म है यानी कि लाल बटे कक्का से आप याद कर सकते हैं। अगर आपको अच्छे तरीके से याद हो गया तो इसे याद करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। अब देखिए यहाँ पर एक नाम मैंने यहाँ पे लिख रखा है, उससे पहले आप इसे समझिए। अब देखिए यहाँ पर जहाँ पाइथागोरस प्रमेय है, पाइथागोरस प्रमेय किसी त्रिभुज पर तब अप्लाई होती है क्योंकि उस त्रिभुज के अंतर्गत एक कोण 90 डिग्री का होना जरूरी है। और पाइथागोरस जिस पे अप्लाई होती है, जिस त्रिभुज पर अप्लाई होती है, तो जहां से आप कोण निकालते हैं, देखिए यहाँ पर जैसे थीटा है तो यहाँ पर थीटा वाला एंगल है, तो जब एंगल थीटा है तो इसके जस्ट सामने वाली भुजा को लंब कहेंगे और सबसे बड़ी भुजा को क्या कहेंगे, कर्ण। और सबसे बड़ी भुजा वही भुजा होगी जब 90 डिग्री जहां पर एंगल होगा उसके जस्ट सामने वाली भुजा को क्या कहेंगे, कर्ण कहेंगे। अब देखिए यहाँ पर मैंने शॉर्ट में लिख रखा है यानी कि लंब, लंब की इंग्लिश क्या होती है, परपेंडिकुलर। और देखिए यहाँ पर बेस है, बेस यानी कि आधार की इंग्लिश क्या होती है, आधार का मीन्स होता है इंग्लिश में यानी कि बेस, और कर्ण का क्या होता है, हाइपोटेनियस। तो देखिए यहाँ पर शॉर्ट में लिख रखा है यानी कि पी, यानी कि जो परपेंडिकुलर का जो पहला अक्षर है यहाँ पर पी है, और यहाँ पर देखिए आधार, आधार मतलब बेस, बेस का जो पहला अक्षर है क्या है, बी है, और देखिए हाइपोटेनियस का क्या है यहाँ पर एच है। तो देखिए आप इसे भी समझ सकते हैं, इस तरीके से आप इसे अरेंज कर सकते हैं। देखिए याद करने का तरीका यह है, पाकिस्तान भूखा प्यासा और हिंदुस्तान हरा भरा। अब देखिए यहाँ पर साइन थीटा है, साइन थीटा। अब देखिए यहाँ पर भुजाओं के रूप में कैसे लिखा जाएगा, जैसे कि साइन है। अब देखिए किसी त्रिभुज के अंतर्गत उसी त्रिभुज पर साइन से लेकर कोसेक तक, जैसे कोसेक थीटा है, आप तभी अप्लाई कर सकते हैं जब उस त्रिभुज के अंतर्गत एक एंगल क्या होना चाहिए, 90 डिग्री। जब 90 डिग्री का एंगल होगा तो वहां पर आप पाइथागोरस प्रमेय लगा सकते हैं। पाइथागोरस प्रमेय क्या होती है, सबसे बड़ी भुजा का वर्ग शेष दो भुजाओं के वर्गों के योगफल के बराबर होता है। अब देखिए यहाँ पर जैसे कि साइन थीटा है, अब साइन थीटा देखिए लाल बटा कक्का यूज कर लें या पाकिस्तान भूखा प्यासा हिंदुस्तान हरा भरा, इन दोनों से कंबाइन करके यूज कर सकते हैं आप। तो देखिए यहाँ पर जैसे कि साइन थीटा है, लंब बटे कर्ण, तो देखिए भुजाओं के रूप में लंब कितना है यहाँ पर BC है और यहाँ पर BC upon AC। अब देखिए ये एग्जैक्ट डाटा नहीं है क्योंकि आप यहाँ पर ए मान लेंगे, यहाँ पर बी मान लेंगे, या यहाँ ए या यहाँ बी, तो ये यहाँ पर भुजाओं के जो कंडीशन आ रही है ये चेंज हो जाएगी। अब देखिए यहाँ पर साइन थीटा यानी कि लंब बटे कर्ण, तो लंब कितना है यहाँ पर BC है और कर्ण कितना है यहाँ पर AC। इसी प्रकार यानी कि कोस थीटा, तो यहाँ पर क्या है आधार बटे कर्ण, तो AB upon कितना हो जाएगा यहाँ पर AC। इसी प्रकार आप सभी जितने रिजल्ट हैं आप इसी प्रकार कॉस थीटा यानी कि आधार बटे कर्ण, यानी कि आधार कितना है यहाँ पर AB है और कर्ण कितना है यहाँ पर AC है। जितने बाकी रिजल्ट है आप इसी प्रकार इन्हें रिजल्टों को। अब आप त्रिकोणमितीय अनुपातों के व्युत्क्रम संबंध समझिए, जैसे कि साइन और कोसेक में रिलेशन था और टेन और कोट में रिलेशन था और सेक और कोस में रिलेशन था। अब देखिए यहाँ पर नंबर 1 साइन है, sine theta is equal to लंब बटे कर्ण था, लंब बटे कर्ण। अब देखिए अगर मैं इसे एक के बटे में लिखना चाहूं तो आप लिखेंगे यानी कि कर्ण ये लंब है तो इसके बटे में आ जाएगा, यानी कि कर्ण बटे लंब, यानी एक के बटे में लिख सकते हैं कर्ण बटे लंब। ये लंब है तो सबसे इसके बटे में आ जाएगा। अब आप जानते हैं कर्ण बटे लंब किसका मान था, कोसेक थीटा का। Sine theta is equal to कितना रिजल्ट आया, 1 अपॉन कोसेक थीटा। अब इसी प्रकार जैसे कि आप कोस का निकाल सकते हैं, जैसे cos theta is equal to था आधार बटे कर्ण, अगर हम इसे एक के बटे में लिखना चाहें तो ये हो जाएगा कर्ण बटे आधार। एक के बटे में कितना लिखेंगे, कर्ण बटे आधार, और कर्ण बटे आधार किसका मान था, सेक थीटा का, सेक थीटा। तो cos है, cos theta is equal to क्या हो जाएगा, 1 अपॉन सेक थीटा। इसी प्रकार टेन कितना हो जाएगा, टेन थीटा हो जाएगा 1 अपॉन कॉट थीटा। अगर आप मान निकालना चाहेंगे, अब देखिए यहाँ से जैसे cos theta is equal to 1 upon sec theta है, अगर ये सेक थीटा इधर लेकर आएंगे तो यहाँ पर हो जाएगा 1 अपॉन कोस थीटा। इसी प्रकार कोसेक थीटा यहाँ लेकर आएंगे तो साइन क्या हो जाएगा, 1 अपॉन 1 अपॉन में पहुंच जाएगा साइन थीटा। तो अगर हम यहाँ से कोसेक थीटा बराबर लिखना चाहें तो ये हो जाएगा 1 अपॉन साइन थीटा। और यहाँ पर देखिए सेक इधर लेकर आते हैं तो सेक थीटा बराबर हो जाएगा यहाँ पर 1 अपॉन कॉस थीटा। इसी प्रकार अगर कोट थीटा यहाँ लेकर आते हैं तो कॉट थीटा बराबर हो जाएगा 1 अपॉन टेन थीटा। अब देखिए यहाँ पर जो रिलेशन है, यहाँ से एक रिलेशन और बनता है। अगर हम टेन थीटा को लंब बटे कर्ण, लंब बटे आधार लिखते हैं अगर हम इसमें लंबे जो लंब लिखा हुआ है, अगर लंब में हम कर्ण से भाग दे देते हैं और आधार में भी कर्ण से भाग दे देते हैं, तो यहाँ पर हो जाएगा लंब बटे कर्ण और यहाँ पर भी हो जाएगा आधार बटे कर्ण। तो देखिए लंब बटे कर्ण, लंब बटे कर्ण किसका मान है, यानी कि साइन थीटा का। तो यहाँ से आ जाएगा साइन थीटा बटे, और आधार बटे कर्ण किसका मान है, तो आधार बटे कर्ण किसका मान है, यानी कोस थीटा का। तो यहाँ से एक रिजल्ट और निकलता है tan theta is equal to sine theta बटे कॉस थीटा। अब देखिए यहाँ से एक रिजल्ट और निकाल सकते हैं, कॉट थीटा बराबर, अब देखिए आप जैसे कि tan theta है, tan theta बराबर 1 अपॉन कॉट थीटा। अगर हम इसे कॉट थीटा बराबर लिखेंगे यानी कि 1 अपॉन tan theta, तो यहाँ पर कॉस ऊपर हो जाएगा, साइन क्या आ जाएगा डिनोमिनेटर में आ जाएगा, तो कॉस थीटा बटे साइन थीटा। अब देखिए मुझे उम्मीद है कि आपको जितने मैंने रिजल्ट बताए क्लियर हो गए होंगे। अब देखिए जिसका मैं मान बता रहा था, जैसे कि sine 180 plus theta is equal to minus के साइन थीटा है, तो आइए उसे समझते हैं। अब आप देखिए कोऑर्डिनेट एक्सिस यानी कि निर्देशांक अक्ष, और निर्देशांक अक्ष किसे कहते हैं, ऐसा अक्ष जिसमें 2D direction होती है, यानी कि एक्स और वाई, और इसमें चार चतुर्थांश होते हैं, जैसे कि आप देख रहे हैं, यानी कि फर्स्ट चतुर्थांश, द्वितीय चतुर्थांश और तृतीय और चतुर्थ चतुर्थांश। अब देखिए यहाँ पर सबसे बड़ा कंफ्यूजन स्टूडेंट्स के लिए ये होता है कि प्रथम में प्लस प्लस और सेकंड चतुर्थांश में माइनस प्लस और तीसरे में माइनस माइनस और चौथे चतुर्थांश में प्लस माइनस किस प्रकार आते हैं। अब देखिए आप देख रहे हैं यहाँ पर जो निर्देशांक अक्ष है तो इसका जो सेंटर है यानी कि जो केंद्र है वो यहाँ पर है, एक्स अक्ष पर चली गई दूरी और वाई अक्ष पर चली गई दूरी यहाँ पर जीरो है। और जैसे आप एक्स अक्ष पर चलेंगे तो एक्स अक्ष पर चली गई दूरी को डिनोट करेंगे, जैसे आप पीछे चलेंगे तो माइनस की एक्स अक्ष की दूरी होगी। इसी प्रकार आप ऊपर की ओर चलेंगे तो प्लस की वाई अक्ष की दूरी होगी और नीचे की ओर चलेंगे तो माइनस के वाई अक्ष की दूरी होगी। अब देखिए यहाँ पर प्रथम चतुर्थांश में देख रहे हैं आप, यहाँ पर जो ये चतुर्थांश है तो यहाँ पर प्लस का वाई है और यहाँ पर प्लस का एक्स है। तो जब आप किसी कोऑर्डिनेट को लिखते हैं, जैसे कि आपने लिखा 1, 2, तो इसका मतलब ये हो गया कि x का मान 1 है और y का मान कितना है 2 है, यानी कि पहले x लिखा जाता है उसके बाद y। तो देखिए यहाँ पर अगर इस चतुर्थांश की बात करेंगे तो यहाँ पर x का साइन कैसा है, प्लस का है, और यहाँ पर देखिए y का जो साइन है वो कैसा है, प्लस का है। देखिए यहाँ पर कितने आसान तरीके से लिख दिया, यानी प्रथम चतुर्थांश में प्लस प्लस। अब देखिए यहाँ पर जब सेकंड चतुर्थांश की बात चलेगी तो देखिए सेकंड में x का पहला लिखा जाएगा, यानी कि x का साइन कैसा है, माइनस का, और y का कैसा है यहाँ पर प्लस का। तो इस प्रकार देखिए माइनस प्लस आते हैं। और देखिए थर्ड चतुर्थांश में देखिए x का मान कितना है, माइनस का, और y का मान भी माइनस का है। तो देखिए तीसरे चतुर्थांश में माइनस माइनस आते हैं। और देखिए चतुर्थ चतुर्थांश में देखिए यहाँ पर फोर्थ क्वाड्रेंट में यानी कि x का कैसा है, यहाँ पर देखिए प्लस साइन है और y का कैसा है, माइनस साइन है। अब आप इस पूरे सिस्टम को स्टेप बाय स्टेप समझिए। जैसे कि साइन, मैंने आपको बताया था कि साइन 180 प्लस थीटा माइनस का साइन थीटा या sine 180 minus theta is equal to plus का साइन थीटा, ये कैसा आता है। जैसे कि cos 180 plus theta is equal to minus का कोस थीटा, ये कैसा आता है, तो इस बात को समझेंगे। इससे पहले आपको ये स्टेप बाय स्टेप समझना होगा। अब देखिए यहाँ पर आप देख रहे हैं ये एक्स अक्ष है और ये क्या है, वाई अक्ष है। तो देखिए मैंने यहाँ पर इसके चार भाग कर लिए हैं। एक लाइन तो इस प्रकार खींची है और एक लाइन इस प्रकार खींची है आपको समझाने के लिए। अब देखिए यहाँ पर ये एंगल कितना लिया है मैंने, थीटा। देखिए ये वाला नहीं, 360 प्लस थीटा, ये आप अंदर वाला एंगल देख रहे हैं कितना है ये थीटा, और आप जानते हैं यहाँ से यहाँ तक एंगल कितना होता है 90, तो ये वाला एंगल कितना हो जाएगा 90 माइनस थीटा। अगर आप इन दोनों को ऐड करेंगे तो थीटा से ये थीटा कैंसिल हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पर ये माइनस का ये प्लस का है, तो पूरा एंगल कितना आ जाएगा 90 डिग्री। अगर ये थीटा है तो ये कितना हो जाएगा 90 माइनस थीटा। अब देखिए जैसे आप ये लाइन यहाँ से यहाँ तक की 90 डिग्री है, यानी कि 90 डिग्री का है यहाँ पर कोण, तो जैसे आप आगे जाएंगे इससे तो यानी कि थीटा इसमें ऐड हो जाएगा 90 प्लस थीटा। और यहाँ पर देखिए ये लाइन कितने की है, 180 डिग्री की है, तो जैसे आप 180 के करीब आएंगे तो 180 माइनस थीटा हो जाएगा। और जैसे आप 180, देखिए ये लाइन 180 के जैसे आप नीचे आएंगे तो 180 प्लस थीटा, ये लाइन देखिए 270 की है, क्योंकि यहाँ से यहाँ तक 90 और यहाँ तक 180, 180 में जब 90 ऐड करेंगे 270, तो यहाँ पर ये 270 माइनस थीटा। और जैसे ही आप इससे आगे जाएंगे तो यहाँ पर आएगा 270 प्लस थीटा, और देखिए यहाँ पर ये 270 है, जब आप इसमें 90 ऐड कर देंगे तो 360 हो जाएगा, तो यहाँ पर एंगल कितना आएगा 360 माइनस थीटा। इसी प्रकार ये क्रम चलता रहेगा। जैसे आप इसे आगे, मतलब इससे 360 से जैसे ही आगे जाएंगे 360 प्लस थीटा, इसी प्रकार ये क्रम चलता रहेगा। अब देखिए सेकंड टाइप पे क्या सीखना है आपको, ये पूरा कंप्लीट समझ में आ गया होगा। अब देखिए यहाँ पर जैसे आपको मैंने यहाँ पर ए है और यहाँ पर कितना एस है, यहाँ पर टी है, यहाँ पर सी है, ये इस प्रकार आप याद कर सकते हैं। ऑल यानी ए से ऑल, एस से स्टूडेंट, टी से ट्यूशन और सी से सेंटर। तो यहाँ पर all student tuition centre, all student tuition centre, आप इस तरीके से याद कर सकते हैं। अब देखिए यहाँ पर ए से यानी कि ऑल बनेगा, यानी कि इसमें सभी पॉजिटिव रहेंगे।
अब देखिए यहाँ पर एस से साइन बनेगा, और मैंने आपको बताया था साइन का जो व्युत्क्रम संबंध है किसके साथ होता है, कोसेक थीटा के। तो साइन है, एस से साइन बना है, साइन का उल्टा कितना यानी व्युत्क्रम कितना होता है, कोसेक थीटा। इस चतुर्थांश के अंदर साइन और कोसेक कैसे रहेंगे, प्लस के। बाकी जो चार Trigonometry Ratios बचे वो कैसे आएंगे, माइनस के आएंगे। अब देखिए टी से क्या बनता है, टेन, टेन का जो व्युत्क्रम संबंध है कोट थीटा, और यहाँ पर देखिए टेन और कोट कैसे रहेंगे, तीसरे चतुर्थांश में प्लस के रहेंगे, और जो चार बचे ट्रिग्नोमेट्री रेशियो वो कैसे रहेंगे, माइनस के रहेंगे। अब देखिए फोर्थ क्वाड्रेंट में देखिए सी से क्या बनेगा, कोस थीटा, कोस का आप देखिए व्युत्क्रम लिखेंगे कितना, सेक थीटा, तो कोस थीटा और सेक थीटा कैसे रहेंगे इसमें प्लस के। बाकी क्वाड्रेंट मतलब बाकी जो ट्रिग्नोमेट्री रेशियो कैसे रहेंगे, माइनस के रहेंगे। मुझे आशा है कि आपको ये भी क्लियर हो गया होगा। अब देखिए यहाँ पर जैसे कि ओल लिखा हुआ है, तो यहाँ पर ओल का मतलब है जितने ट्रिग्नोमेट्री फंक्शन होते हैं 6 के 6, यानी कि साइन कॉस टेन, टेन और टेन कोट और सेक और कोसेक, ये सभी कैसे रहेंगे, प्रथम चतुर्थांश में प्लस करेंगे। और यहाँ पर देखिए सेकंड क्वाड्रेंट में कौन कौन से प्लस के रहेंगे, साइन और कोसेक थीटा दोनों प्लस के रहेंगे, बाकी कैसे रहेंगे, माइनस के रहेंगे। तीसरे चतुर्थांश में टेन और कोट रहेंगे प्लस के, और बाकी कितने रहेंगे, बाकी कैसे रहेंगे, माइनस के रहेंगे। और फोर्थ में कैसे रखेंगे, देखिए कोस और सेक प्लस के रहेंगे, बाकी के रहेंगे कैसे, माइनस के रहेंगे। अब देखिए आपको ये दो लाइन इधर दिखाई दे रही होंगी और ये दो लाइन इधर, और यहाँ पर देखिए तीन लाइन है और यहाँ पर भी तीन लाइन है। एक आपको एग्जाम्पल के थ्रू समझाता हूँ। जैसे मान लीजिए दो मित्र हैं और उनके अंदर बहुत घनिष्ठ मित्रता है। अब एक मित्र दूसरे मित्र के जब एक थप्पड़ मारेगा तो वो सहन कर जाएगा, कहेगा कि रहने दीजिए कोई बात नहीं, और जब सेकंड थप्पड़ मारेगा तो तब भी वो सहन कर सकता है, और जैसे वो तीसरा थप्पड़ मारेगा तो हो सकता है कि वो सहन नहीं कर पाए और वापसी वो थप्पड़ मारे, तो वहां पर यानी कि तीसरे थप्पड़ में वो चेंज हो रहा है, यानी फर्स्ट और सेकंड थप्पड़ में तो वो नो चेंज है, और जैसे उसने तीसरा थप्पड़ मारा तो यानी कि वो चेंज हो सकता है। तो जहां पर ये दो लाइनें हैं तो वहां ये लाइन कैसी है, नो चेंज वाली है, यानी कि 360 प्लस थीटा और 360 माइनस थीटा, ये कैसे जब भी ये किसी ट्रिग्नोमेट्री फंक्शन के Trigonometry Ratios के एंगल में आएंगे, यानी 360 प्लस थीटा 360 माइनस थीटा, तो कैसे रहेंगे, नो चेंज रहेंगे। इसी प्रकार देखिए यहाँ पर ये 180 माइनस थीटा और 180 प्लस थीटा अगर किसी ट्रिग्नोमेट्री रेशियो के अंदर आएंगे यानी एंगल में आएंगे तो ये कैसे रहेंगे, यानी कि इस पर एंगल कैसा रहेगा, नो चेंज रहेगा, क्योंकि मैंने आपको अभी एक उदाहरण के माध्यम से बताया था। अब देखिए यहाँ पर ये लाइन कितनी है, 3, यानी 3 लाइन पे मैंने तीसरे थप्पड़ के बारे में बताया था कि यानी उसका मित्र कैसा हो जाएगा, चेंज हो जाएगा। तो देखिए यहाँ पर ये कैसा है, चेंज आएगा, जहां पर 3 लाइन आ रही है, यानी कि 270 माइनस थीटा और 270 प्लस थीटा पर जब किसी ट्रिग्नोमेट्री रेशियो के एंगल में आएगा तो वहां पर फंक्शन क्या होगा वहां पर, यानी कि ट्रिग्नोमेट्री रेशियो क्या होगा, चेंज हो जाएगा। अब देखिए यहाँ पर 90 माइनस थीटा या 90 प्लस थीटा पर भी चेंज होगा। अब देखिए इस बात को एक उदाहरण के माध्यम से अभी आपको बताएंगे, यानी कि चेंज नो चेंज ये कैसे आ जाते हैं। साइन का यानी कि sine 270 minus theta is equal to minus का कोस थीटा कैसा आ जाता है, इस बात को समझेंगे। अब देखिए चेंज किस किस में होना है इस बात को भी समझ लीजिए। यानी कि अगर साइन है, इधर लेफ्ट में साइन ट्रिग्नोमेट्री फंक्शन है साइन, तो ये साइन किस में चेंज होगा, यानी कि कोस थीटा में, और टेन किस में चेंज होगा, कोट में, और सेक किस में चेंज होगा, कोसेक थीटा में। अब देखिए इसका जस्ट अपोजिट देखिए, यानी कि कोस अगर आ जाएगा लेफ्ट में तो कोस का मतलब कोस जो चेंज होगा किस में होगा, साइन में, कोट किस में होगा, टेन में, और कोसेक किस में होगा, सेक में। अब आप देखिए 90 माइनस थीटा के त्रिकोणमितीय अनुपात समझिए। जैसे कि आप देख रहे हैं sine 90 minus theta is equal to plus का कोस थीटा और cos 90 minus theta is equal to plus का साइन थीटा और tan 90 minus theta is equal to plus का कोट थीटा। देखिए किस प्रकार आ रहे हैं रिजल्ट, यानी कि साइन कोस में क्यों आ रहा है, कोस साइन में आ रहा है, तो इस बात को समझिए। अब देखिए सबसे पहले तो आपको क्या करना है, यहाँ पर एंगल देखना है कि एंगल 90 प्लस थीटा है या 180 प्लस थीटा है या 180 माइनस थीटा है। तो देखिए यहाँ पर एंगल कितना है 90 माइनस थीटा, और 90 माइनस थीटा एंगल देखिए कौन से क्वाड्रेंट में आता है, यानी कौन से चतुर्थांश में आता है। तो देखिए 90 माइनस थीटा कौन से चतुर्थांश में है, प्रथम चतुर्थांश में है। और प्रथम चतुर्थांश में यह भी देखना है कि जो ट्रिग्नोमेट्री जो रेशियो है वो कैसे हैं, यानी कि सभी कैसे हैं यहाँ पर पॉजिटिव है, यानी कि sine, cos, tan, cot, sec और कोसेक सभी कैसे हैं यहाँ पर पॉजिटिव है। अब देखिए उसके बाद आपको क्या करना है, जैसे ही आप ये देखेंगे 90 माइनस थीटा, तो आपको ये देखना है कि 90 माइनस थीटा कौन सी लाइन पर आ रहा है, यानी कि जहां पर तीन लाइनें खिंची हुई हैं उस लाइन के अंतर्गत आ रहा है 90 माइनस थीटा। तो जहां पर उसके अंतर्गत आएगा तो वहां कौन सी लाइन है, तीन लाइन है, और तीन लाइन कैसी है, चेंज वाली लाइन है। तो चेंज वाली लाइन है, यानी कि यहाँ पर 90 माइनस थीटा पर एंगल तो चेंज होगा। तो देखिए यहाँ पर जो साइन यानी साइन है वो चेंज होगा किसमें, कोस में। अगर कोस आएगा तो किसमें चेंज होगा, साइन में। देखिए यहाँ पर मैंने लिख रखा है, यानी कि साइन किसमें होगा, कोस में, और कोस किसमें चेंज होगा, साइन में। टेन किसमें होगा, कोट में, कोट किसमें चेंज होगा, टेन में। सेक किसमें चेंज होगा, कोसेक में, और कोसेक किसमें चेंज होगा, सेक में। अब देखिए आप यहाँ देखिए, जैसे कि यहाँ साइन है तो आपको ये पता है 90 माइनस थीटा पर एंगल चेंज होगा, यानी कि यहाँ पर ये जो ट्रिग्नोमेट्री रेशियो है ये चेंज होगा, तो साइन का क्या हो जाएगा, कॉस। तो यहाँ पर जो एंगल देख रहे हैं, यहाँ पर ये थीटा है, तो यहाँ पर साइन यानी कि साइन देखिए लेफ्ट में देखना है, लेफ्ट से राइट में चेंज होगा, तो लेफ्ट से देखिए यहाँ साइन है, तो साइन का क्या हो जाएगा कोस थीटा। अब आपको ये देखना है कि सर ये प्लस आएगा या माइनस आएगा, तो आप ये देखेंगे कि 90 माइनस थीटा कौन से क्वाड्रेंट में है, ये यानी कि फर्स्ट क्वाड्रेंट में है, और फर्स्ट क्वाड्रेंट में कैसे रहेंगे, सभी प्लस के रहेंगे। तो इसलिए देखिए यहाँ पर ये प्लस का cos theta आएगा। अब देखिए cos 90 minus theta किस में चेंज होगा, यानी कि प्लस के साइन थीटा में, क्योंकि देखिए आप cos किस में चेंज करेंगे, साइन थीटा में। इसी प्रकार tan 90 minus theta किस में चेंज होगा, कोट में, और देखिए कोट 90 माइनस थीटा यानी किस में होगा, tan में। आप देखिए यहाँ पर अपोजिट समझेंगे इसको। और देखिए यहाँ पर साइन सेक है, सेक 90 माइनस थीटा किसमें, आप इसे अपोजिट समझेंगे, यानी कि कोट किसमें tan में, कोस किसमें साइन में, और कोसेक किसमें सेक में। तो देखिए यहाँ पर कोट 90 माइनस थीटा किसमें चेंज होगा, tan में, और सेक किसमें चेंज हो जाएगा, कोसेक थीटा में, और कोसेक किसमें चेंज हो जाएगा, सेक थीटा में। देखिए इससे आगे समझिए। अब आप देखिए 90 प्लस थीटा के त्रिकोणमितीय अनुपात। देखिए सबसे पहले आपको वही देखना है कि 90 प्लस थीटा कौन से क्वाड्रेंट में आता है। तो आप देख रहे हैं सेकंड क्वाड्रेंट में है, क्योंकि यहाँ से यहाँ तक ये सेकंड क्वाड्रेंट है। 90 प्लस थीटा यानी कि सेकंड क्वाड्रेंट के अंतर्गत है। जब आप सेकंड क्वाड्रेंट के अंतर्गत देखेंगे तो ये देखना है कि चेंज वाली लाइन पर है या नो चेंज वाली लाइन पर है। तो देखिए अभी यहाँ पर ये चेंज वाली ही लाइन पर है, क्योंकि देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है चेंज, तो ये चेंज वाली लाइन पर है। तो देखिए यहाँ पर चेंज तो हो गई होगा, लेकिन आपको बस ये देखना है कि इसमें पॉजिटिव कौन कौन से आएंगे और नेगेटिव कौन कौन से आएंगे। अब देखिए यहाँ पर 90 प्लस थीटा है, कौन से क्वाड्रेंट के अंतर्गत है, यानी कि सेकंड क्वाड्रेंट के अंतर्गत कौन कौन से प्लस के आते हैं, यानी कि साइन थीटा और कोसेक थीटा प्लस के, बाकी कैसे आ जाएंगे माइनस के। देखिए साइन और कोस ये टेन चेंज तो सभी होंगे, तो साइन का क्या हो जाता है, यानी कोस थीटा, कोस का क्या हो जाएगा यहाँ पर साइन थीटा। अब देखिए प्लस माइनस कैसे लगाना है, अब देखिए बस एक बात का ध्यान रखना है, साइन और कोसेक कैसे रहेंगे पॉजिटिव। देखिए साइन जब चेंज होगा आएगा तो प्लस का कोस थीटा में आएगा, और देखिए कोसेक जो चेंज होगा वो प्लस के सेक थीटा में चेंज होगा, और ये दोनों प्लस के रहेंगे, बाकी कैसे हो जाएंगे माइनस के। देखिए कुछ बच्चे क्या करते हैं, सबसे बड़ी गलती यहाँ कर लेते हैं, जैसे यहाँ पर चेंज होने के बाद यानी कि साइन और कोसेक प्लस के रहेंगे तो वो इधर वाले साइन को देखते हैं, यानी कि आपको इधर नहीं देखना, आपको लेफ्ट में देखना है, यानी कि साइन चेंज होकर आएगा, जब चेंज होकर आएगा तो प्लस का कोस थीटा। बच्चे यहाँ पर भी प्लस का कर लेते हैं क्योंकि इधर भी साइन आ रहा है प्लस माइनस का, तो उसे देखते हैं यहाँ पर ये देख लेते हैं कि यहाँ पर ये सेकंड क्वाड्रेंट में साइन कैसा है, प्लस का है, तो इधर भी प्लस लगा लेते हैं। ऐसा नहीं करना, आपको क्या करना है, इधर लेफ्ट में देखना है साइन किसमें चेंज होगा, प्लस के कोस थीटा में, और कोस किसमें चेंज होगा, माइनस के साइन थीटा, और tan 90 plus theta कैसे हो जाएगा, माइनस का कोट थीटा।
अब देखिए यहाँ पर कोट 90 प्लस थीटा यानी कि माइनस का tan theta, क्योंकि सेकंड क्वाड्रेंट में केवल साइन और कोसेक पॉजिटिव होते हैं, बाकी सब माइनस के। और यहाँ पर देखिए सेक 90 प्लस थीटा माइनस के कोसेक थीटा, क्योंकि आप जानते हैं सेक किस में चेंज होता है, सेक चेंज होता है कोसेक थीटा में, तो कोसेक थीटा तो आपको लिखना ही है, लेकिन आपको देखिए ये सेक चेंज हो रहा है तो सेक कैसा है, सेकंड क्वाड्रेंट के अंतर्गत नेगेटिव है, इसलिए यहाँ पर ये नेगेटिव आएगा। अब देखिए यहाँ पर कोसेक 90 प्लस थीटा प्लस का सेक थीटा लिखा जाएगा, क्यों? क्योंकि कोसेक कैसा है यहाँ पर पॉजिटिव। अब आप देखिए 180 माइनस थीटा के त्रिकोणमितीय अनुपात। ठीक है, सबसे पहले आपको ये देखना है कि 180 माइनस थीटा कौन से क्वाड्रेंट के अंतर्गत आता है। देखिए 180 माइनस थीटा कौन से क्वाड्रेंट के अंतर्गत है, यानी कि सेकंड। अब उसके बाद क्या करना है कि सेकंड क्वाड्रेंट में यानी कौन कौन से पॉजिटिव है कौन से नेगेटिव है। अब देखिए सेकंड क्वाड्रेंट के अंतर्गत साइन और कोसेक थीटा पॉजिटिव है और बाकी क्या है सब नेगेटिव है। अब देखिए यहाँ पर और ये चेंज और नो चेंज वाली लाइन पर आता है, ये भी समझना है कि 180 माइनस थीटा कौन सी लाइन पर आ रहा है। देखिए यहाँ पर 180 माइनस थीटा 180 प्लस थीटा कौन सी लाइन पर आते हैं, ये नो चेंज वाली लाइन पर है। तो यहाँ पर जैसे साइन है तो साइन का साइन ही रहेगा, यानी प्लस माइनस तो लगेगा ही लगेगा, लेकिन यहाँ पर जैसे साइन किसमें चेंज होगा 180 माइनस थीटा वाले कोण के लिए, यानी कि साइन का साइन ही रहेगा, साइन 180 माइनस थीटा यानी कि प्लस का sine theta, cos 180 minus theta minus का कोस थीटा। देखिए माइनस का कोस क्यों आ रहा है, अब देखिए आप यहाँ पर साइन और कोसेक पॉजिटिव रहेंगे, बाकी सब नेगेटिव रहेंगे। 180 माइनस थीटा वाली लाइन, 180 माइनस थीटा यानी कि जो एंगल है ये सेकंड लाइन पर आ रहा है और सेकंड लाइन पर क्या रहेंगे, नो चेंज रहेंगे, तो साइन का साइन रहेगा, कोस का कोस रहेगा, टेन का टेन और कोट का कोट और सेक का सेक और कोसेक का कोसेक, लेकिन प्लस माइनस क्वाड्रेंट देख के लगाना है। तो देखिए यहाँ पर सेकंड क्वाड्रेंट में साइन और कोसेक पॉजिटिव है, बाकी सब क्या है नेगेटिव है। तो देखिए साइन पॉजिटिव और कोसेक पॉजिटिव, बाकी सब क्या कर दीजिए यहाँ पर नेगेटिव कर दीजिए। अब आप समझिए 180 प्लस थीटा के त्रिकोणमितीय अनुपात। अब देखिए सबसे पहले आपको क्या करना है कि 180 प्लस थीटा देखना है कौन से क्वाड्रेंट में आता है। तो देखिए 180 प्लस थीटा थर्ड क्वाड्रेंट के अंदर है और थर्ड क्वाड्रेंट में है तो देखिए ये कौन सी लाइन पर आ रहा है। देखिए यहाँ पर सेकंड लाइन पर आ रहा है, क्योंकि मैंने आपको बताया था जहां पर ये सेकंड लाइन है तो ये सेकंड लाइन कैसी है, नो चेंज। तो जैसे ही यहाँ पर साइन 180 प्लस थीटा है तो यहाँ पर साइन थीटा रहेगा, लेकिन प्लस माइनस इस क्वाड्रेंट की वजह से लगाना है। अब देखिए यहाँ पर थर्ड क्वाड्रेंट में कौन कौन प्लस के, टेन और कोट प्लस के होते हैं, बाकी कैसे होंगे सभी माइनस के। तो देखिए यहाँ पर साइन 180 प्लस थीटा, तो यहाँ पर नो चेंज रहेगा क्योंकि साइन का साइन ही आएगा, और कोस का कोस, और टेन का टेन, कोट का कोट, और सेक का सेक, और कोसेक का कोसेक। अब देखिए प्लस माइनस किस तरीके से लगाना है, अब आप ये देखना है। देखिए थर्ड क्वाड्रेंट में 180 प्लस थीटा आता है, तो थर्ड क्वाड्रेंट में टेन और कोट पॉजिटिव है, यानी टेन पॉजिटिव है और कोट पॉजिटिव, बाकी सब नेगेटिव। अब देखिए 270 माइनस थीटा के त्रिकोणमितीय अनुपात, देखिए मैं आपको पहले ही बता चुका हूँ 270 माइनस थीटा देखिए कौन से चतुर्थांश में आता है, और उसके बाद देखिए यहाँ पर ये तृतीय चतुर्थांश में आता है 270 माइनस थीटा, और कौन सी लाइन पर आ रहा है, देखिए यहाँ पर ये चेंज वाली लाइन पर आ रहा है। तो 270 माइनस थीटा कौन से चतुर्थांश में, तीसरे में। जब तीसरे में कौन कौन पॉजिटिव होते हैं, टेन और कोट, तो देखिए यहाँ पर 270 माइनस थीटा चेंज वाली लाइन पर आ रहा है, तो साइन का कोस होगा, कोस का साइन, और टेन का कोट और कोट का टेन, इस तरीके से चेंज होगा। देखिए यहाँ पर साइन सबसे पहले देखिए तीसरे क्वाड्रेंट में है, तो बस पहले सबसे पहले फोकस उसी पर रखिए। टेन 270 माइनस थीटा चेंज होगा कोट थीटा में, कैसा आएगा, प्लस का। क्यों? क्योंकि यहाँ पर टेन और कोट कैसे हैं, प्लस के हैं। तो देखिए कोट 270 माइनस थीटा प्लस का टेन थीटा। अब यहाँ पर साइन 270 माइनस थीटा कैसा आएगा, माइनस का कोस थीटा आएगा, और कोस किस में चेंज होगा, साइन थीटा में माइनस का आएगा, और सेक किस में चेंज होगा, कोसेक थीटा में माइनस का आएगा, और कोसेक किस में चेंज होगा, सेक थीटा में कैसा आएगा, माइनस का। एक तरीके से और आप इसे कर सकते हैं कि साइन का साइन चेंज होगा कोस में, कोस साइन में, टेन कोट में, कोट टेन में, सेक कोसेक में, और कोसेक सेक में। अब आपको प्लस माइनस देखना है, तो देखिए यहाँ पर तीसरे क्वाड्रेंट में आ रहा है, यानी कि तीसरे क्वाड्रेंट में क्या है, टेन और कोट प्लस के हैं, तो देखिए टेन को प्लस कर लीजिए, कोट को प्लस कर लीजिए, बाकी सब क्या कर दीजिए, यहाँ पर नेगेटिव चार्ज लगा दीजिए। 270 प्लस थीटा के त्रिकोणमितीय अनुपात, अब देखिए यहाँ पर सबसे पहले आपको मैं पहले ही बता चुका हूँ 270 प्लस थीटा देखिए कौन से क्वाड्रेंट में है, यानी कि फोर्थ क्वाड्रेंट में है। और जब ये फोर्थ क्वाड्रेंट में है तो आप देखिए यहाँ पर कौन सी लाइन पर आ रहा है, यानी कि चेंज वाली लाइन पर आ रहा है। जब ये चेंज वाली लाइन पर है तो यानी कि साइन का कोस होगा, तो देखिए आप सबको लिख दीजिए, साइन चेंज होगा किसमें, कोस थीटा में, कोस किसमें होगा, साइन थीटा में, टेन किसमें होगा, कोट में, और कोट टेन में, और सेक कोसेक थीटा में, और कोसेक किसमें चेंज होगा, सेक में। अब देखिए प्लस माइनस चिन्ह यहाँ पर देख के लगाते हैं। देखिए यहाँ पर फोर्थ क्वाड्रेंट में कोस थीटा और सेक थीटा प्लस के, बाकी सब माइनस के हैं। देखिए कोस थीटा प्लस का है, लेफ्ट में देखना है, इधर नहीं देखना, इधर तो प्लस का कोस ही, देखिए यहाँ पर आ रहा कोस, इधर नहीं देखना, लेफ्ट में देखना कोस कैसा रहना प्लस का, और सेक कैसा रहना प्लस का, और बाकी जितने ट्रिग्नोमेट्री रेशियो बचे सभी पे क्या लगना है, यहाँ पर माइनस चार्ज लगना है। अब देखिए यहाँ पर 360 माइनस थीटा के त्रिकोणमितीय अनुपात, देखिए फिर मैं आपको वही बताने वाला हूं कि 360 डिग्री माइनस थीटा है, आप ये देखिए कौन से क्वाड्रेंट में है, यानी कि फोर्थ क्वाड्रेंट में है, और कौन सी लाइन पर है, यानी कि ये नो चेंज वाली लाइन पर है। जब नो चेंज वाली लाइन पर है तो साइन का साइन रहेगा, कॉस का कॉस, टेन का टेन, कोट का कोट, यानी कि सेक का सेक और कोसेक का कोसेक। अब आपको ये देखना है कि कौन से क्वाड्रेंट में है, तो यानी कि फोर्थ क्वाड्रेंट में है, और फोर्थ क्वाड्रेंट में कौन कौन प्लस के हैं, कॉस थीटा और सेक थीटा प्लस के हैं, बाकी सब माइनस के हैं। यानी कि कॉस थीटा प्लस है, यानी कॉस थीटा प्लस है और सेक थीटा प्लस है, और बाकी ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो कैसे हैं, सब नेगेटिव के रहेंगे। 60 plus theta is equal to sine theta, यानी कि प्लस का sine theta, cos 360 degree plus theta is equal to cos theta, ये सभी कैसे रहेंगे, सभी प्लस के रहेंगे, यानी कि कोट का कोट रहेगा, सेक का सेक और कोसेक का कोसेक। और मुझे आशा है कि जितने मैंने टॉपिक्स आपको समझाए आपको क्लियर हो गए होंगे, और नेक्स्ट वीडियो में लेकर आएंगे हम, यानी कि जैसे आपको बताया गया था कि यहाँ का पर फर्स्ट क्वाड्रेंट में सभी पॉजिटिव क्यों होते हैं और सेकंड क्वाड्रेंट में साइन और कोसेक थीटा ही क्यों पॉजिटिव होते हैं और तीसरे में टेन कोट ही क्यों पॉजिटिव होते हैं, बाकी सब नेगेटिव क्यों होते हैं, और फोर्थ में कोस थीटा और सेक थीटा क्यों पॉजिटिव होते हैं, बाकी सब नेगेटिव होते हैं। तो नेक्स्ट वीडियो में लेकर आएंगे और उस वीडियो के अंतर्गत ये भी समझेंगे कि sine minus theta is equal to minus का साइन थीटा और cos minus theta is equal to plus का कोस थीटा या tan minus theta is equal to minus का टेन थीटा क्यों आता है, तो नेक्स्ट वीडियो में समझेंगे। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।